पहाड़ों पर हो रही बर्फबारी के बाद उत्तर भारत में भी कड़ाके की ठंड बढ़ रही है और आज भी राजधानी दिल्ली में जो न्यूनतम तापमान है वो 60 डिग्री के आसपास दर्ज किया जा सकता है, ऐसा मौसम विभाग का अनुमान है। इस समय मैं मौजूद हूँ राष्ट्रपति भवन के ठीक सामने, लेकिन बारिश से जहाँ दिल्ली वालों को राहत मिली है, वहीं कोहरा घना छाया हुआ है। आप देखिए इंडिया गेट बिल्कुल नज़र नहीं आ रहा है, विजिबिलिटी 100 मीटर से और 150 मीटर के बीच में है। काफ़ी ज़्यादा विजिबिलिटी आज कम है और कोहरा घना छाया है। पिछले तीन दिन से ही बारिश हो रही थी हल्की फुल्की, लेकिन आज जब बारिश बंद हुई तो ठंड बढ़ी और साथ ही साथ कोहरा भी छाया। मौसम विभाग का ये अनुमान है कि ये राहत जल्द नहीं मिलने वाली है। आने वाले दो दिन में तक ही इसी तरह से कड़ाके की ठंड पड़ेगी उत्तर भारत में और साथ ही साथ आने वाले तीन दिन तक ही इसी तरह का घना कोहरा छाया रहने वाला है। और देखिए किस तरह से पहाड़ नुमा हो चुका है, जैसे मानो पहाड़ों पर हम खड़े हुए हैं इस समय। इस तरह से यहाँ पर मौसम हुआ है और मौसम का ये हाल है और जो काफ़ी सुंदर भी नज़र आ रहा है, लेकिन कड़ाके की ठंड से कहीं ना कहीं अब दिल्ली वाले परेशान भी हो चुके हैं। वहीं आज जो गुणवत्ता है हवा की वो कल से बेहतर हुई है, क्योंकि तीन दिन से जो बारिश जारी थी आज उसका फ़ायदा दिख रहा है। और जो गुणवत्ता है हवा की वो सफ़र के मुताबिक दिल्ली की 131 है Aqi, जो कि कल से काफ़ी ज़्यादा बेहतर हुआ है। हालांकि स्थिति इतनी भी नहीं सुधरी है, लेकिन कल से कुछ बेहतर ज़रूर हुई है। लेकिन हवा और ठंड जो है बढ़ी हुई, उसमें कहीं से कोई राहत नहीं मिली है। ठंडी हवाएं चल रही हैं, घना कोहरा छाया है, विजिबिलिटी काफ़ी कम है। कल रात से ही विजिबिलिटी काफ़ी ज़्यादा कम है। ऐसे में जो लोग हैं, कुछ लोग मौसम का लुत्फ़ उठाने भी आए हैं, घूमने फिरने भी आए हैं। वहीं जो गाड़ियां चल रही हैं वो फॉग लाइट चला करके चल रही हैं। ऐसे में अगर आप घर से बाहर निकल रहे हैं और इतनी कम विजिबिलिटी है तो बहुत सावधानी से गाड़ी चलाइएगा, क्योंकि ठंड के साथ साथ कोहरा पूरी दिल्ली में घना छाया हुआ है और मौसम विभाग का अनुमान है इसी तरह से दो दिन तक के जारी रहने वाला है। और ये वेस्टर्न डिस्टर्बेंस जो नया है उसके चलते ठंड बढ़ गई है। तो कहाँ जहाँ पर एक तरफ पहाड़ों में बर्फबारी है तो उत्तर भारत में भी कड़ाके की ठंड पड़ रही है। कैमरा पर्सन अजय तिवारी के साथ इला काजमी, ABP news, दिल्ली।